महाराष्ट्र के अंतिम छोर पर बसे गोंदिया जिले में नक्सल गतिविधियां फिर से शुरू होने के संकेत मिले हैं। गढ़चिरौली जिले से सटे गोंदिया के केशोरी थाना अंतर्गत आने वाले ग्राम उमरा पायली जंगल परिसर में बड़ी मात्रा में तबाही का सामान 6 अक्टूबर को बरामद हुआ है।
पुलिस की सतर्कता के चलते रेस्ट जोन समझे जाने वाले इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाकर बड़ी सावधानी के साथ पहाड़ी पत्थरों के आड़ में छिपाकर रखी गई विस्फोटक सामग्री को जब्त किया गया। इसे सुरक्षा बलों की बड़ी सफलता माना जा रहा है। कयास लगाए जा रहे हैं कि नक्सलियों का मकसद भू सुरंग लगाकर विस्फोटक करना हो सकता है, लेकिन जवानों ने नक्सलियों के मंसूबों को नाकाम कर दिया है। दरअसल पुलिस विभाग को इस बात की पुख्ता जानकारी मिली कि जिले के केशोरी थाना क्षेत्र अंतर्गत आने वाले ग्राम उम्रपायली जंगल परिसर में पुलिस पार्टी पर हमला करने के उद्देश्य से नक्सलियों द्वारा विस्फोटक सामग्री छुपाकर रखी गई है। सूचना पाते ही पुलिस प्रशासन हरकत में आ गया और तत्काल एक्शन लेते हुए वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के मार्गदर्शन में सी सिक्सटी कमांडो नवेगांव बांध देवरी विशेष अभियान पथक बीडीडीएस पथक की टीम सुरक्षा उपकरणों और श्वान लारा के साथ उम्रपायल आम्बेजरी जंगल पहाड़ी परिसर में सर्च ऑपरेशन के लिए रवाना हुई। सर्च ऑपरेशन के दौरान अति संवेदनशील आम्बेझरी जंगल परिसर में पहाड़ियों के बीच संदिग्ध अवस्था में कुछ साहित्य पाया गया। बीडीडीएस पथक और श्वान लारा की मदद से बारीकी से इलाके का निरीक्षण करते हुए नक्सलियों द्वारा छुपाकर रखी गई तेईस जिलेटिन छड़े, एक डायनामो, सड़सठ डेटोनेटर, 90 फुट इलेक्ट्रॉनिक वायर, एक सफ़ेद रंग की प्लास्टिक पॉलिथीन में 5 किलो विस्फोटक मिश्रण और एक गुलाबी रंग की पॉलिथीन में 5 किलो विस्फोटक मिश्रण, पाँच वायर बंडल, दो प्लास्टिक की सीरिंज, 50 लीटर क्षमता का प्लास्टिक ड्रम और अन्य विस्फोटक सामग्री बरामद की गई। उक्त सामग्री को जब्त करते हुए इस संदर्भ में केशोरी थाने में धारा चार पाँच भारतीय विस्फोटक पदार्थ अधिनियम सहकलम अठारह बीस तेईस यूएपीए के तहत अज्ञात नक्सलियों के खिलाफ जुर्म दर्ज कर लिया गया है। आगे की जांच उप विभागीय पुलिस अधिकारी जगदीश पांडे के मार्गदर्शन में जारी है। जिला पुलिस अधीक्षक विश्व पानसरे, अपर पुलिस अधीक्षक अशोक बनकर, उप विभागीय पुलिस अधिकारी जगदीश पांडे के मार्गदर्शन में इस कार्रवाई को अंजाम थाना प्रभारी सी सिक्सटी कमांडो पथक नवेगांव बांध देवरी विशेष अभियान पथक बीडीडीएस पथक गोंदिया की ओर से दिया गया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।